Hello everyone, welcome to Free Study. So next video for Insta Current Affairs Insights IAS PDF से ये हैंड रिटन नोट्स हैं। पेज नंबर वन टू ट्वेंटी हमने कर लिया था, November की कंपाइलेशन हम कर रहे हैं एंड आज page number twenty one to thirty करेंगे। सो, अगर आप चैनल पर न्यू हो तो subscribe ज़रूर करें, बेल आइकॉन प्रेस करें एंड वीडियोस को शेयर भी करें। Page number twenty one to thirty start करने से पहले अगर आपने पहले की वीडियो नहीं देखी है तो एक बार आप उसको ज़रूर देख लें, क्योंकि टॉपिक्स ऐसे ही होते हैं जो बार बार रिपीट होते रहते हैं, तो आप कंटिन्यूटी में वीडियोस देखें। अगेन आपको ये पीडीएफ अगर चाहिए तो आप मेरी ईमेल आईडी पर ईमेल कर सकते हैं and by paying only rupees ninety you can get this PDF because a lot of hard work is involve in this. So start करते हैं आर्टिकल नंबर 102 एंड आर्टिकल 191 जो है कॉन्स्टिट्यूशन का, वो ये बताता है कि कोई भी एमपी या जो एमएलए है वो सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट के अंदर कोई भी ऑफिस है, ऑफिस ऑफ प्रॉफिट हेल्ड नहीं कर सकता। तो अभी ये न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी ने ऑफिस ऑफ प्रॉफिट पर पूछा एंड एक तरीके से डिस्कशन हुई कि जो एमपी है क्या वो किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ा सकता है या फिर नहीं पढ़ा सकता है। तो इसका आंसर तभी पता चलेगा जब हमें ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का मीनिंग पता होगा। तो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मतलब कोई भी एमपी या कोई एमएलए कोई ऐसे गवर्नमेंट ऑफिस के अंदर काम करते हैं एंड वहाँ से उन्हें कोई फ़ायदा मिलता है, बेनिफिट मिलता है, तो वो डिस्क्वालीफाइड हो जाएगा, मीन्स वो एमपी या एमएलए नहीं बन सकता। क्यों नहीं बन सकता? क्योंकि देखिए मान लीजिए फॉर एग्जांपल अगर आप भी एक पोस्ट पर बनेंगे, जैसे कि मान लीजिए आप आईएएस आईपीएस कुछ भी अगर बनते हैं तो आप एक गवर्नमेंट ऑफिस हेल्ड कर रहे हैं एंड उसके बाद अगर आप एमपी या एमएलए भी बनते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, आप वो अपनी पोजीशन का गलत यूज़ कर सकते हैं। तो जो लेजिस्लेटर्स हो, होते हैं उन्हें ऑब्लिगेट नहीं फील करना एग्जीक्यूटिव को, मीन्स जो जब भी कोई कानून बनाते हैं एमपी एमएलए अगर कुछ कानून बना रहे हैं तो उन्हें इस तरीके से नहीं फील होना है कि हाँ हम इस एग्जीक्यूटिव के प्रति जो है हमारी कोई ड्यूटी बनती है, नहीं। अपना लेजिस्लेटिव फंक्शन परफॉर्म करते वक्त एमपी एंड एमएलए को ऑब्लिगेट नहीं फील करना, वो अपनी ड्यूटीज़ को फ्रीली कैरी करें, उनके ऊपर कोई गवर्नमेंट प्रेशर नहीं होना चाहिए। एंड ये बेसिक फीचर भी है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का कि लेजिस्लेचर एंड जो एग्जीक्यूटिव है उस वो सेपरेट है। कंट्रोवर्सीज क्यों हैं इसको लेकर, क्यों ये बार बार न्यूज़ में आ जाता है? क्योंकि ये रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 में डिफाइंड नहीं है एंड कोर्ट्स के ऊपर छोड़ दिया जाता है कि वो इसे डिसाइड करें। केस ध्यान रखिएगा, एक प्रद्युत बोरदोलोई वर्सेस स्वप्न रॉय का केस था 2001 में, जिसमें चार प्रिंसिपल्स बताए गए थे ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के लिए कि अगर मान लीजिए आप किसी ऑफिस के अंदर काम करते हैं एंड गवर्नमेंट का आपकी अपॉइंटमेंट पर, रिमूवल पर या आपके फंक्शंस पर कंट्रोल हो तो वो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट है। अगर उस ऑफिस से आपको कोई भी रेम्यूनरेशन मिल रही है वो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट होगा अगर वो गवर्नमेंट से अटैच्ड है। एंड कोई भी ऐसा ऑफिस जहाँ पे आपके पास कोई गवर्नमेंट पावर्स हो या कोई भी ऐसा ऑफिस जिसके थ्रू कुछ भी तरीके का आप किसी भी तरीके को किसी भी चीज़ को इन्फ्लुएंस कर पा रहे हों एंड इस तरीके का ऑफिस आप हेल्ड करते हैं तो वो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट होगा। एंड अगर आप ऑफिस ऑफ प्रॉफिट में हैं तो आप एमपी या एमएलए नहीं बन सकते। देन देखते हैं anti defection law, last year भी ये काफ़ी न्यूज़ में रहा। एंड ये जो इंडिया के अंदर पहले एमपी जो हैं वो डिसक्वालीफाई हुए हैं एज एमएलए इन मिजोरम। तो मिजोरम के जो असेंबली स्पीकर हैं उन्होंने इसे इन्हें डिसक्वालीफाई कर दिया है क्योंकि जो एमएलए लालदुहोमा थे ये जोरम पीपल मूवमेंट से अटैच थे। तो देखते हैं इन्होंने अपने आप को डिक्लेयर किया था कि मैं जोरम पीपल मूवमेंट का रिप्रेजेंटेटिव हूँ, जबकि वो इंडिपेंडेंट तरीके से कैंडिडेट से इलेक्ट हुए थे सरचिप असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी से। तो अभी हम पढ़ेंगे भी कि अगर कोई इंडिपेंडेंटली कैंडिडेट बनकर आता है तो वो किसी पार्टी को ज्वाइन नहीं कर सकता, ठीक है। तो एंटी डिफेक्शन लॉ आपका tenth schedule fifty second amendment 1985 में डाला गया था। पार्लियामेंट एंड स्टेट लेजिस्लेचर दोनों के लिए ये होता है एंड इसके अंदर डिस्क्वालिफिकेशन की प्रोसेस भी समझाई गई है। किसी मेंबर को कब डिस्क्वालीफाई कर दिया जा सकता है? अगर कोई मेंबर खुद ही अपनी मेंबरशिप छोड़ दे तो उसको डिस्क्वालीफाइड माना जाएगा क्योंकि उसने एंटी डिफेक्शन किया है। वोट करे या वोट ना करे, जैसे पार्टी ने कहा वैसे वोट ही नहीं कर रहा है तो भी डिस्क्वालीफाइड माना जाएगा। इसके साथ अगर मान लीजिए मेंबर ने उस पार्टी से परमिशन ली हुई है पंद्रह दिन के अंदर अंदर एंड इस तरीके की वोटिंग होती है तो फिर वो डिस्क्वालीफाइड नहीं माना जाएगा। कोई इंडिपेंडेंट कैंडिडेट, जैसे अभी लालदुहोमा का देखा कि ये इंडिपेंडेंट कैंडिडेट थे एंड इन्होंने इलेक्शन के बाद किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर लिया जेड पी एम को, तो ये डिस्क्वालीफाइड हैं। कोई नॉमिनेटेड पार्टी छः महीने के अंदर क्या करे, किसी पार्टी को ज्वाइन कर ले, ठीक है। तो अब जो कुछ ये पॉइंट भी ध्यान रखिएगा, अगर टू थर्ड मेंबर्स किसी पार्टी के मर्ज के फेवर में वोट कर देते हैं तो उसे डिस्क्वालिफिकेशन नहीं माना जाता। मींस मान लीजिए अगर जैसे थर्टी हैं तो उसमें से टू थर्ड यानी कि ट्वेंटी बोल देते हैं कि नहीं हमें इस पार्टी में नहीं रहना, we want to split, so और हम किसी और के साथ मर्ज करना चाहते हैं, तो वो डिस्क्वालीफाइड नहीं होंगे। सुप्रीम कोर्ट ने 1992 में कहा था कि जो प्रेसाइडिंग ऑफिसर होते हैं, जैसे असेंबली में स्पीकर हो गए, तो ये ही डिसाइड करते हैं, लेकिन जुडिशियल रिव्यू इनका भी हो सकता है। दिनेश गोस्वामी डी से, दिनेश डी से एंटी डिफेक्शन लॉ ध्यान रखिएगा। तो इन्होंने दो चीज़ें बताई थी, एक तो जब वॉलेंटरली अपनी जो मेंबरशिप है वो गिव अप कर देते हैं या वोट देने से मना कर देते हैं। मान लीजिए नो कॉन्फिडेंस मोशन होता है एंड उस टाइम पर आप पार्टी को वोट ही नहीं दे रहे हैं, तो मीन्स आप एक तरीके से धोखा दे रहे हैं, ठीक है। एक लॉ कमीशन की रिपोर्ट भी आई थी। लॉ कमीशन ने कहा था कि कुछ प्रोविजंस हैं जैसे स्प्लिट्स एंड मर्जर के जो ये प्रोविजंस हैं इन्हें हटा देना चाहिए, जो प्री पोल इलेक्टोरल रिफॉर्म्स हैं इन्हें थोड़ा अच्छे से देखा जाना चाहिए एंड विप्स का भी इशुएंस अच्छे से देखा जाना चाहिए जब खासकर सरकार खतरे में हो। तो विप्स क्या होते हैं ये सब आप जो लक्ष्मीकांत की बुक है उसके अंदर जो पार्लियामेंट चैप्टर है उसके अंदर आपको एक्सप्लेन किया हुआ है। प्लीज़ स्टैटिक को साथ में लेकर चलिए, अगर आप स्टैटिक पढ़ते रहेंगे तो आपको करंट अफेयर्स बहुत ईजी लगेंगे। इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि जो भी इलेक्शन कमीशन जो भी एडवाइस देता है प्रेसाइडिंग ऑफिसर को, वो प्रेसाइडिंग ऑफिसर पर बाइंडिंग होती है। एंड अगर इलेक्शन कमीशन ने कह दिया कि ये पर्सन डिस्क्वालीफाइड है तो प्रेसाइडिंग ऑफिसर को उसे डिस्क्वालीफाइड ही घोषित करना पड़ता है। देन देखिए contempt of court. Contempt of court means court की अवमानना करना। तो जो आंध्र जो आंध्र प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर हैं जगन रेड्डी एंड वहाँ के जो हाई कोर्ट के जो जज थे तो उनके बीच में पिछले महीने भी हमने प्रॉब्लम देखी थी। तो एक कॉन्टेम्प्ट केस दाखिल किया गया सीएम के खिलाफ, लेकिन अटॉर्नी जनरल ने इसको मना कर दिया कि नहीं, ये कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट नहीं बनता। क्यों नहीं बनता? क्योंकि अभी थोड़ा देखते हैं, थोड़ा न्यूज़ में देखते हैं क्या इशू था। आंध्र प्रदेश के जो सीएम थे जगन रेड्डी, इन्होंने पिछले महीने चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो शरद बोबडे जी हैं उनको लिखा था कि जो आंध्र प्रदेश के हाई कोर्ट जज हैं वो उनकी इलेक्टेड गवर्नमेंट को टोपल करने की कोशिश करते हैं एंड जो भी वो डिसीजन लेते हैं तो उन्हें इम्प्लीमेंट नहीं करने देते। तो कॉन्टेम्प्ट में मतलब क्या होता है कि भाई कोर्ट अगर कुछ कहता है आप उसकी रिस्पेक्ट नहीं करते हैं, कोर्ट की डिग्निटी को लोअर करते हैं, या कोर्ट जब जस्टिस देना चाहता है तो उसमें आप इंटरफेरेंस करते हैं। अब दो तरीके के होते हैं, एक होते हैं सिविल, एक होता है क्रिमिनल। सिविल मीन्स जब आप जानबूझ के डिसओबे करते हैं, कोर्ट ने आपको कुछ कहा आप वो कर ही नहीं रहे हैं। क्रिमिनल मीन्स आप कुछ लिख कर, कुछ बोल कर कोर्ट की बेइज्जती करते हैं, उसकी अथॉरिटी को लोअर करते हैं, इंटरफेरेंस करते हैं, तो वो होता है क्रिमिनल। आर्टिकल 129, आर्टिकल 215 इसी से रिलेटेड है। Supreme court and high court जो है वो लोगों को पनिश कर सकते हैं अगर आप कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट करते हैं। एंड जो सेक्शन 10 है contempt of court of act 1971 का, इसके अंदर हाई कोर्ट जो है वो सबॉर्डिनेट कोर्ट्स को भी पनिश कर सकता है। कॉन्स्टिट्यूशन में भी लिखा है कि कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट जो है वो एक अच्छा है, ऐसा नहीं है कि बेकार है। हम ये है, हम क्या बोल सकते हैं कुछ भी, हमारे पास freedom of speech and expression है, लेकिन कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी उसके ऊपर एक रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन लगाता है। Now no requirement for Supreme Court to take attorney general consent in initiating criminal contempt. तो ये भी ज़रूर नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट को आ, कोई अटॉर्नी जनरल का कॉन्सेंट लेना पड़े, तो अटॉर्नी जनरल ने वैसे मना भी कर दिया है। देन देखिए high court panel question setting up of special courts to try MPs. तो आ, जो हाई कोर्ट है उसने कहा है कि कुछ हाई कोर्ट के जो पैनल है उन्होंने क्वेश्चंस उठाए कि ये जो स्पेशल कोर्ट्स बनाए जा रहे हैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को देखने के लिए, जैसे एमपीज जो क्रिमिनलाइजेशन होती है पॉलिटिक्स के अंदर, वो अभी हम देखेंगे भी कि कितने क्रिमिनल्स बैठे हैं हमारी पॉलिटिक्स के अंदर। एंड ये हमने लास्ट टाइम भी किया था, सितंबर के करंट अफेयर के अंदर भी किया था। तो तीन जज की कमेटी बैठी मद्रास हाई कोर्ट के अंदर कि ये जो स्पेशल कोर्ट्स बनाए गए हैं इनकी वैलिडिटी कितनी है एंड ये कोर्ट जो है वो क्यों नहीं बनाने चाहिए, क्योंकि ये जो कोर्ट है ये देखिए एमपी के लिए बनी है, उनके जो मीन्स एक तरीके से ये ऑफेंस सेंट्रिक नहीं है, ऑफेंडर सेंट्रिक है। एमपी के लिए बनना तो ऑफेंडर सेंट्रिक हो गए। जो स्पेशल कोर्ट्स हैं वो किसी कानून के थ्रू बनने चाहिए, किसी एग्जीक्यूटिव या जुडिशियल फैक्ट्स के थ्रू नहीं बनने चाहिए। टाइमिंग ऑफ कोर्ट देखें तो हाई कोर्ट की जो कमेटी है 2017 का सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर आया था कि 12 स्पेशल कोर्ट्स बनाने होंगे ताकि क्रिमिनल पॉलिटिशियंस को ट्राई किया जा सके। तो इन स्पेशल कोर्ट्स की क्यों ज़रूरत है? क्योंकि 4000 से भी ज़्यादा केसेस हैं एमपी एंड एमएलएज के खिलाफ, इनमें से पच्चीस सौ छप्पन केसेस हैं, मतलब ढाई हज़ार से ज़्यादा केसेस जो हैं वो एमपी एंड एमएलए के खिलाफ हैं। कारण क्या है? करप्शन, भ्रष्टाचार, मनी लॉन्ड्रिंग, पब्लिक प्रॉपर्टी को डैमेज पहुंचाना, डीफेमेशन, चीटिंग, तो ये सब ये काम करते हैं। सेक्शन 188 आईपीसी को वायलेट करते हैं जान पूछ के। अगर कोई पब्लिक सर्वेंट, जैसे आप चल के आगे पब्लिक सर्वेंट बनेंगे तो आपने कोई ऑर्डर दिया उसको वायलेट करते हैं। एंड ये पेंडिंग रहते हैं अपीयरेंस स्टेज में ही, नॉन बेलेबल वारंट्स जो हैं वो नहीं एग्जीक्यूट की जाती, इन्हें बेल दे दी जाती है। बिहार में 89% से भी ज़्यादा जो असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं वहाँ पे तीन और तीन से भी ज़्यादा क्रिमिनल केसेस आपको मिलेंगे, तो बिहार की हालत सबसे ज़्यादा ख़राब है। तरीका क्या है इससे बाहर निकालने का? तो पॉलिटिकल पार्टीज ही इनको टिकट्स ना दें, जब पता है कि ऐसे क्रिमिनल लोग हैं तो ऐसे को टिकट से क्यों देना। जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट है इसको अमेंड करना चाहिए, फास्ट ट्रैक कोर्ट्स बनाने चाहिए, ज़्यादा पारदर्शिता लानी चाहिए। जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है वो इनका ऑडिटिंग भी करे कि इनके जो पास पैसे हैं वो कहाँ से आए हैं, क्या-क्या इनकी अर्निंग होती है, तो इन सब चीज़ों को देखें। देन देखिए हरियाणा ने bill on right to recall panchayat members इसको पास कर दिया है। एक्चुअली हरियाणा पंचायती राज बिल जो था वो, अ, 2020 के अंदर ये अभी पास किया गया। यहाँ पे जो वोटर्स हैं टू इंक्रीज देयर अकाउंटेबिलिटी, जो ये पंचायत के अंदर जो मेंबर्स होते हैं, आपने देखे होंगे गांव के अंदर पंचायत बनती है तो यहाँ पे जो काफ़ी सारे मेंबर्स होते हैं तो ये अकाउंटेबल होने चाहिए, आंसरेबल होने चाहिए जो इनको वोट करते हैं। बिल ये कहता है कि वो मेंबर्स को रिकॉल करें, अ, जिनको इन, अ, लोगों ने इलेक्ट किया एंड 50% रिजर्वेशन मिले, 8% रिजर्वेशन जो सबसे बैकवर्ड क्लासेस के अंदर जो डिसएडवांटेज्ड पीपल हैं उनको मिले। जो विलेज के सरपंच होते हैं या जो, अ, ब्लॉक लेवल पंचायत समितिज़ होती हैं या जो डिस्ट्रिक्ट लेवल ज़िला परिषद होती हैं, अगर वो को, कोई काम नहीं कर रही हैं तो फिर उनको रिकॉल किया जा सके, वापस बुलाया जा सके। प्रोसीजर क्या फॉलो करना होगा? 50% जो वार्ड या जो ग्राम सभा है उनको राइटिंग में देना होगा कि हाँ वो प्रोसीडिंग्स स्टार्ट करना चाहते हैं, इस मेंबर को बुलाना चाहिए, एंड अगर 2/3 मेंबर वोट कर देते हैं तो उसको वापस बुलाना चाहिए, रिकॉल करना चाहिए। ठीक है, सीक्रेट बैलेट के थ्रू वोटिंग होती है। Mandatory provision seventy third and seventy fourth amendment act डाला गया था, जहाँ पे कहा गया कि डायरेक्ट इलेक्शंस होने चाहिए, स-, जो हमारे स्टेट इलेक्शन कमीशन है, स्टेट फाइनेंस कमीशन हैं, ये बननी चाहिए दलित एंड आद-, आदिवासीज़ के लिए। जो सीट्स हैं वो रिजर्व होनी चाहिए, 1/3 सीट विमेन के लिए रिजर्व होनी चाहिए। ये क्वेश्चन जो है वो काफ़ी बार पूछा जा चुका है एग्जाम्स के अंदर। डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमिटीज़ बननी चाहिए। देन देखिए झारखंड को एक सेपरेट रिलीजियस कोड क्यों चाहिए सरना ट्राइबल्स के लिए?
Why Jharkhand is seeking a separate religious code for Sarna tribals, क्योंकि 2021 के अंदर दोबारा से सेंसस, अ, किया जाएगा तो सरना रिलीजन जो है वो भी चाहते हैं कि उनको भी एक तरीके से, अ, एक, अ, जैसे कि आप बोल सकते हैं जैसे हिंदुज़्म हो गया, बुद्धिज़्म हो गया, तो इस तरीके से इनको भी काउंट किया जाए। तो देखते हैं तो सरना रिलीजन जल, जंगल एंड ज़मीन, तो ये है इनके तीन जो मेन पॉइंट्स हैं कि जंगल में रहते हैं, पानी, ज़मीन एंड जो फॉलोअर्स होते हैं वो पेड़ों की एंड जो हिल्स होती हैं उनकी पूजा करते हैं एंड ये विश्वास करते हैं कि फॉरेस्ट एरियाज़ को क्या करना है, सुरक्षित रखना है। पूरी कंट्री के अंदर 50 लाख ट्राइबल्स हैं एंड उन्हें अपना जो रिलीजन है वो ये सरना मानते हैं कि हमारा जो रिलीजन है वो सरना है। नाउ इशू ये है कि इनमें से काफ़ी लोग ऐसे हैं जो कि क्रिश्चियनिटी के अंदर कन्वर्ट हो गए, लेकिन अभी भी 4% से भी ज़्यादा ट्राइबल्स हैं एंड अब जो कन्वर्टेड ट्राइबल्स हैं वो बेनिफिट उठा रहे हैं रिजर्वेशन का, क्योंकि माइनॉरिटी का फ़ायदा ले जाते हैं एंड एसटी बनने का भी फ़ायदा ले जाते हैं। तो सरना फेथ फॉलोअर्स जो हैं वो चाहते हैं कि जो बेनिफिट है वो सिर्फ उन्हें ही मिले एंड उन्हें ना मिले जो कि क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट हो गए। तो ये एक सेपरेट कोड डिमांड कर रहे हैं क्योंकि सरना की जो ट्राइबल्स है वो भी कम हुई है, पहले देख सकते हैं 38.3 थी, अब 26.02 हो गई है। दूसरी स्टेट्स में ये ट्राइबल्स की तरह काउंट नहीं होते, ये भी ध्यान रखिएगा, सिर्फ झारखंड में ही होते हैं। तो सेपरेट कोड मिलेगा तो इनकी पॉपुलेशन रिकॉर्ड की जाएगी, जिससे इनका लैंग्वेज एंड जो कल्चर है वो भी प्रोटेक्ट हो पाएगा। तो अगर सेंटर ने प्रूव, अप्रूव कर दिया तो सेंसस 2021 के अंदर एक नया स्पेस मिलेगा रिलीजन के लिए, एक सरना रिलीजन देखने को मिल सकता है अगर अप्रूव किया तो। अभी जो है वो है हिंदुइज्म रिलीजन है, Islam, Christianity, Sikhism, Buddhism and Jainism. Then देखिए जो सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने पिछले कुछ सालों में आर्टिकल नंबर 32 को कैसे इंटरप्रेट किया है। तो आर्टिकल नंबर 32 जो है वो हमारा राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, जिसे हार्ट भी कहा जाता है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, तो वो है soul of the constitution, heart and soul. तो बताइएगा कि क्या मैं ये सही कह रही हूँ कि इसको हार्ट कहा जाता है या सोल कहा जाता है, फंडामेंटल राइट्स को क्या कहा जाता है। तो कभी-कभी ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो सर्च कीजिएगा। तो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने एंड कुछ बेंच ने ऑब्जर्व किया कि वो लोग जो इंडिविजुअल्स जो हैं जो पिटीशन फाइल करते हैं अंडर आर्टिकल 32, उनको एक तरीके से डिस्करेज करने की कोशिश की, क्योंकि एक पिटीशन आई थी एंड जर्नलिस्ट सिद्दीक कप्पन जो थे उनको अरेस्ट कर लिया गया था एंड बाकी तीन को भी, क्योंकि, अ, ये रिपोर्टर्स थे, जर्नलिस्ट थे एंड ये, अ, जो हाथरस के अंदर जो गैंगरेप हुई थी एंड जो किलिंग हुई थी उसको देखने के लिए, रिपोर्ट करने के लिए जा रहे थे। तो article number 32 right to constitutional remedies की बात करता है, पार्ट थर्ड में आते हैं। ये हमारे पांच, अ, आर्टिकल नंबर 32 में आपने पढ़े होंगे। हैबियस कॉर्पस, जहाँ पे कमांड की जाती है कि आपके पास जो है वो बॉडी है, you may have the body. Mandamus में कमांड की जाती है, प्रोहिबिशन में रोका जाता है, ठीक है। एंड क्यो वेरेंटो में उसकी अथॉरिटी पूछी जाती है, तो इसको आप अगेन पॉलिटी की बुक से पढ़ लें। जो राइट्स गारंटी होती हैं वो सस्पेंड नहीं हो सकती जब तक कॉन्स्टिट्यूशन ही ना कहे। हाई कोर्ट के पास भी ये होती है आर्टिकल नंबर 226 के according. And Ramesh Thapar versus state of Madras 1950 में जो आर्टिकल नंबर 32 था उसे रेमेडी कहा गया था कि फंडामेंटल राइट्स के इन्फोर्समेंट के लिए रेमेडी है, क्योंकि अगर फंडामेंटल राइट्स आपको कोई अलॉट नहीं करता तो आपके पास राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़ है। अगर ये नहीं होगा तो फिर आप अपनी फंडामेंटल राइट्स को भी इंजॉय नहीं कर पाएंगे। इमरजेंसी के टाइम पे एक और केस हुआ था additional district Jabalpur versus S S Shukla 1976 में, जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि सिटीजन जो हैं they loses his right to approach the court under article number 32। तो यहाँ पे अगेन आपको आर्टिकल नंबर 32 जो है वो अच्छे से पढ़ना होगा, आप पॉलिटी से पढ़ सकते हैं। तो फाइनली सुप्रीम कोर्ट के ऊपर एंड इंडिविजुअल जज के ऊपर होता है कि वो, आ, जो इंटरवेंशन है, अगर वो इंटरवीन करना चाहते हैं, अगर किसी की फंडामेंटल राइट ले ली जाती है तो उसके पास राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी है भी या फिर नहीं है। देन देखिए इलेक्शन सिंबल जो है वो पार्टी सिंबल्स कैसे डिसाइड करती है। तो अभी ये, अ, इशू क्यों आ रहा है, क्योंकि केरला के जो कांग्रेस पीजे जोसेफ फैक्शन है एंड जो केरला के हाई कोर्ट है उन्होंने इनकी जो पिटीशन है वो मीन्स डिसमिस कर दी, क्योंकि ये जो इलेक्शन कमीशन का ऑर्डर था उसको, आ, एक तरीके से उसको चैलेंज कर रहे थे कि जोस के मानी जो हैं, आ, ये ऑफिशियल केरला कांग्रेस है एंड इनको ऑफिशियल सिंबल दे दिया है टू लीव्स का। तो कोर्ट ने कहा कि यहाँ पर वो आर्टिकल नंबर 226 यूज़ नहीं कर सकते। एंड सिंबल्स कैसे अलॉट किए जाते हैं, एक कोई भी पार्टी हो गई या कोई भी कैंडिडेट हो गया तो उनको तीन सिंबल्स में से चूज़ करना होता है, जो भी फ्री सिंबल्स होते हैं एंड जब भी नॉमिनेशन फाइल करते हैं। एंड सिंबल ऐसे ही दिए जाते हैं on first come first serve basis, जो पहले आएगा उसको, आ, सिंबल मिल जाएगा। जब रिकॉग्नाइज्ड पार्टी स्प्लिट हो जाती है तो इलेक्शन कमीशन जो है वो डिसीजन लेती है कि सिंबल किसके पास जाएगा। इलेक्शन कमीशन जो ऑर्डर है 1968, ये इलेक्शन कमीशन को एम्पावर करते हैं कि वो पॉलिटिकल पार्टीज़ को रिकॉग्नाइज करें एंड उन्हें सिंबल्स भी अलॉट करें। पैरा 15 के अंदर अगर कोई डिस्प्यूट होता है सिंबल से रिलेटेड तो वो डिसाइड किया जाता है एंड इलेक्शन कमीशन ही अथॉरिटी है जो कि डिस्प्यूट से रिलेटेड इश्यूज़ को देखती है। सुप्रीम कोर्ट ने Sadiq Ali versus another and another versus election commission of India के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने इसकी वैलिडिटी को आ, माना था। नाउ दो टाइप के सिंबल्स होते हैं, एक होते हैं रिजर्व्ड, एक होते हैं फ्री। रिजर्व्ड आठ नेशनल पार्टीज़ हैं उनको मिल लेते हैं, 64 स्टेट पार्टीज़ हैं उन्हें मिलते हैं। फ्री जो है वो 200 के करीब सिंबल्स हैं जो कि अनरिकॉग्नाइज्ड रीजनल पार्टीज़ को दिए जाते हैं। देन देखिए पंजाब का जो क्लेम है चंडीगढ़ के ऊपर वो थोड़ा ज़्यादा है एज़ कंपेयर टू हरियाणा। तो पढ़ते हैं ऐसा क्यों। हरियाणा गवर्नमेंट ने कहा कि अगर दोनों स्टेट्स जो है वो एग्री हो जाएं कि हाँ चंडीगढ़ जो है वो अब एक यूनियन टेरिटरी है एंड वो अपनी अलग अलग कैपिटल्स बनाएं एंड अपने अपने बेंचेस बनाएं हाई कोर्ट के, तो अच्छा रहेगा। चंडीगढ़ देखिए जब लाहौर क्या लाहौर को रिप्लेस किया था, लाहौर जो है वो पाकिस्तान को चला गया था, तब चंडीगढ़ बनाया गया था। 1952 टू 1966 हरियाणा पंजाब में से निकला एंड चंडीगढ़ ही कैपिटल रही।
पंजाब को दोबारा से 1966 में रीऑर्गेनाइज करा एंड उसके बाद चंडीगढ़ को यूनियन टेरिटरी डिक्लेयर कर दी। अनाउंस क्यों किया, क्या किया गया था? तो जो प्रधानमंत्री प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी थी, उन्होंने कहा था कि हरियाणा की खुद की कैपिटल होगी जबकि पंजाब की कैपिटल होगी चंडीगढ़। 1985 में राजीव लोंगोवाल अकॉर्ड हुआ जिसके अंदर चंडीगढ़ पंजाब को दे दिया गया, लेकिन बाद में जो राजीव गांधी गवर्नमेंट थी उन्होंने ये लास्ट मिनट पे क्या कर दिया, मना कर दिया। अब क्या डेवलपमेंट हुई है, 2018 में हरियाणा के जो चीफ मिनिस्टर हैं मनोहर लाल खट्टर जी, उन्होंने एक स्पेशल बॉडी बनाई कि चंडीगढ़ को डेवलप करते हैं, लेकिन पंजाब के चीफ मिनिस्टर ने ये कह दिया कि ये पंजाब को बिलोंग करती है, आप कौन होते हैं इसके बारे में कुछ भी डिसाइड करने वाले। हरियाणा ने कहा कि ठीक है फिर हम भी अपना नया हाई कोर्ट बनाएंगे एंड एक तरीके से पंजाब के पंजाब के ऊपर एक मतलब प्रॉब्लम क्रिएट कर दी, एक रिजोल्यूशन पास किया विधानसभा के अंदर कि हमें टू रूम्स चाहिए विधानसभा कॉम्प्लेक्स के अंदर जो कि पोजेशन है किसके पास, पंजाब के पास जिनकी पोजेशन है। तो इस वजह से दोनों के बीच में थोड़ी तनातनी हो गई। लास्ट टॉपिक करेंगे आज का, centre within its rights to suspend MP lad said says Bombay high court. तो अभी हमने सितंबर के करंट अफेयर में पढ़ा था कि जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं उनको जो फंड्स दिए जाते हैं, अब वो फंड्स जो हैं वो कोविड नाइन्टीन में यूज़ किए जाएंगे। तो यूनियन गवर्नमेंट ने डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट, क्योंकि कोविड को भी उसी में डाला गया है, एंड एम पी लेड जो मीन्स फंड्स मिलते हैं महा एम पीज़ को लोकल एरिया की डेवलपमेंट के लिए, उसको सस्पेंड कर दिया। तो ये 1993 में क्रिएट किए गए थे एंड जो एम पी है उसको कहा गया था कि आपको डेवलपमेंट करने हैं कम्युनिटी के अंदर, assets and basic facilities provide करनी है। तो एक प्लान स्कीम थी जो कि पूरी तरीके से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने फंड किया एंड हर साल जो है एनुअल एम पी लेड जो कॉन्स्टिट्यूएंसी के अकॉर्डिंग पाँच करोड़ रुपए भी मिलते हैं। स्पेशल फोकस पंद्रह परसेंट उन एरियाज़ को देने हैं ताकि जो शेड्यूल्ड कास्ट है उनका भला किया जा सके, seven point five percent scheduled tribes के लिए एंड पिछहत्तर लाख एसेट्स को बिल्ड करने के लिए। जो फंड्स हैं वो एड की फॉर्म में दिए जाते हैं एंड ये कैरिड फॉरवर्ड भी हो सकते हैं, मतलब अगर इस साल ख़त्म नहीं हुए तो आप उनको नेक्स्ट ईयर भी यूज़ कर सकते हैं। जो मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट होते हैं इनका रिकमेंडरी रोल होता है, मीन्स इनको बताना होता है कि हमें यहाँ पे पैसे खर्च करने हैं, ये काम करना है, ठीक है, तो इनका रिकमेंडरी रोल होता है। जो टेन परसेंट प्रोजेक्ट्स हैं वो हर साल इंस्पेक्ट होते हैं। लोक लोकसभा मेंबर्स के अंदर कॉन्स्टिट्यूएंसीज, राज्यसभा के जो इलेक्टेड मेंबर्स हैं तो जहाँ से भी वो इलेक्ट होंगे उस स्टेट के अंदर कहीं भी वो उस पैसे को यूज़ कर सकते हैं। एंड अगर लोकसभा एंड राज्यसभा के अंदर नॉमिनेटेड हैं तो कहीं पर भी कंट्री के अंदर। Okay, so thank you so much. Video short and brief थी, अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर लिख दीजिएगा। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप ईमेल आईडी पर लिखिएगा and by paying rupees ninety you can get this PDF of whole month. Okay, so thank you so much. कोई डाउट हो तो please write down in the comment section.